आज की थाली में ना मीठे की रेसिपी भी शेयर कर रही हूँ और बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि कुछ मीठा नहीं रहता आपकी थाली में, तो चलिए मीठे से शुरुआत करती हूँ। और यहाँ पे बना रही हूँ यम्मी सा सब्जी। और ये सब्जी ना खासकर विंटर के समय बहुत टेस्टी लगता है, आलू मटर टमाटर की सब्जी। और यहाँ पर चलिए चाशनी बना रही हूँ। और आज मैं बना रही हूँ पुआ, वो भी मेरी दादी माँ बहुत अच्छा बनाती थी और हम लोग सीखने की कोशिश की, उतना अच्छा तो नहीं बना पाते हैं, लेकिन ये पुआ ना आपको बहुत स्वादिष्ट लगने वाला है। तो इसको बनाने के लिए एक कटोरी चीनी लेंगे और एक कटोरी पानी डाल करके और धीमी धीमी आंच पर चाशनी बनने के लिए रख देंगे। और इसमें मैं डालूंगी 2 इलायची क्रश करके और 1 चम्मच मैं दूध डालूंगी। और दूध डालने से क्या होता है ना कि जो भी चीनी डालने से फेन होता है ना, तो वो फेन से क्या होता है ना कि कोई भी रेसिपी आपका जो होता है ना उतना टेस्ट नहीं लगता है। तो छोटी छोटी जो टिप्स होती है ना उसको अगर हम फॉलो करते हैं ना तो आपकी सिंपल सा भी रेसिपी बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए दूध डालने के बाद देखिएगा ये चाशनी जैसे जैसे बनेगा ना तो ऊपर फेन जमा होने लगेगा, उस फेन को निकाल देना है। ये आपकी जो है ना कोई भी मीठी रेसिपी बनाते हैं तो थोड़ा सा उसका स्वाद को कड़वा बनाता है।
और यहाँ
पर कचौड़ी के लिए मैं आटा भी लगा लेती हूँ, तो उसमें है अजवाइन, मंगरेल, थोड़ा सा रिफाइंड और हींग डाल करके इसका कचौड़ी वाला जो है ना डो तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए चाशनी भी धीमी धीमी आंच पे हो रहा है। तो ये चाशनी को हमको 2 तार का नहीं बनाना है, जलेबी जैसा चाशनी नहीं बनाना है, बिल्कुल पतला ही रखना है। और यहाँ पर चलिए ये चाशनी जो है ना बिल्कुल बन करके तैयार है। और ये जो पुआ है ना इसकी जो रेसिपी है ना, तो इसका जो घोल है ना वो भी आप देखिएगा, इसका कोई गाढ़ा घोल भी तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहेंगे। यही मेरी मतलब दादी सिखाती थी ना, वो बनाती थी तो उनके हाथ का पुआ बहुत फेमस हुआ करता था। और चलिए यहाँ पर ये चाशनी भी बन गया है और आटा का डो भी मैं लगा दी हूँ। और यहाँ पर सब्जी भी बन करके तैयार है। ये आलू मटर टमाटर की सब्जी ना बहुत स्वादिष्ट लगती है और ये विंटर स्पेशल सब्जी है और बहुत स्वादिष्ट लगता है। और चलिए ये बन कर के बिल्कुल तैयार है, चाहे तो गर्मा गर्म चावल के साथ खाएं। मैंने इसमें देसी टमाटर डाला है। और अब पुआ का हम घोल तैयार कर लेते हैं। तो पुआ का घोल तैयार करने के लिए जैसे मैंने एक कटोरी चाशनी बनाई है, मेरा मेज़रमेंट जो है एक कटोरी चीनी की मैंने चाशनी बनाई है, तो मैं 2 कटोरी मैदा लूँगी। तो मेज़रमेंट बिल्कुल इसी तरह से रखें तो पुआ बहुत परफेक्ट बनेगा। और यहाँ पर चलिए धीरे धीरे पानी डाल डाल करके हम इसका बैटर तैयार करेंगे। एक बार में पानी नहीं डालें, नहीं तो ये बिल्कुल गुठली जैसा बन जाएगा। और अगर आपके पास समय है ना तो ये घोल को तैयार करके 2 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ना, तो ये दुगना आपका पुआ बन करके तैयार होगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और ये पुआ का जो खासियत है ना, इसका घोल बिल्कुल हम पानी के जैसा तैयार करते हैं। मैंने बहुत लोगों को ये रेसिपी सिखाई है और यूट्यूब चैनल पर भी मेरी ये रेसिपी है बिल्कुल होली स्पेशल, और सब लोगों ने भर भर के प्यार दिया है इसमें।
और अगर आप फ्रिज में नहीं रखना चाहते हैं तो ऐसे भी 2 घंटे ये घोल तैयार करके रख दें तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो देखिए मेरा जो घोल है ना बिल्कुल एकदम पानी के जैसा एकदम बना है, चाशनी भी मैंने पतला ही बनाया है। और इसके घोल में ना संतरा का जो जूस होता है ना उसको ज़रूर मिलाते हैं। तो एक बार मैंने आप लोगों के साथ छोटे से संतरे के जो है ना पेड़ मैंने दिखाया था, तो चलिए उसी में से मैंने 2-3 जो क्यूट छोटे वाले संतरे होते हैं ना मैं तोड़ के लाई हूँ। और नहीं तो बड़े वाले संतरे का जितना भी आपका रस निकलता है ना तो इस पुआ के घोल में मिलाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और यहाँ पर चलिए छोटे वाले संतरे का, तो इससे क्या होता है ना खुशबू भी अच्छी आती है और इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी बनता है। और नहीं तो आप इसमें वनीला एसेंस मिला सकते हैं 2-3 बूंद। और यहाँ पर चलिए ड्राई फ्रूट है तो 1 चम्मच सौंफ भी डालूंगी इसमें, और जितने भी छोटे वाले संतरे का जूस है ना तो इसमें मैं मिला दूंगी और इससे खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। और मेरे यहाँ शुरू से पुआ बनता है ना तो इसी तरह से हम लोग बनाते हैं। और यहाँ पर चलिए जितने भी ड्राई फ्रूट है ना तो क्रश करके डाल दूँगी और इसमें मैं 1 चम्मच जो है ना सौंफ भी डाली हूँ। और अब चलिए कढ़ाई गर्म हो गया है तो इसमें हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल, चाहे तो आप घी में भी बना सकते हैं। और इस बैटर को जितना आप घोलिएगा ना उतना ही क्रिस्पी पुआ बनेगा। और चलिए यहाँ पर तेल गर्म हो गया है और इसका जो है ना एकदम गैस का फ्लेम आप एकदम लो ही रखें, तभी आपका पुआ बहुत अच्छा बनेगा। तो चलिए तेल गर्म हो गया है तो इसमें आप देख लें कितना बड़ा साइज़ में बनाना चाहते हैं। थोड़ा सा जब एक तरफ से सीख जाए तो तुरंत इसे फ्लिप कर देना है, बीच में प्रेस कर दें और ये पुआ ना एकदम क्रिस्पी पुआ बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा देखिए ये सब रेसिपी बनाने में टाइम तो लगता है ना, लेकिन इसका स्वाद बहुत दिन तक याद रहता है। खासकर होली स्पेशल ये रेसिपी है। और चाहे तो अब नया साल में आप बना करके, क्योंकि मीठे से ही हम लोग शुरुआत करते हैं, तो बनाइए और एक सप्ताह तक इसको एंजॉय कीजिए। तो चलिए एक तरफ से ये हो गया है। और ये ना जो घोल मैं बनाई हूँ तो ये समझिए कि अभी बहुत गाढ़ा है, क्योंकि मुझे मॉर्निंग में फटाफट से घोल बना करके और क्योंकि मुझे लंच भी देना पड़ता है इसलिए है ना मैं फटाफट से बना रही हूँ। और 2 घंटा छोड़ दीजिएगा ना तो इसका बैटर और पतला होता है। तो और ये देखिए ये पुआ जो है ना बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ, बिल्कुल जलेबी के जैसे। ना मैंने बैटर को गाढ़ा किया है, ना मेरी जो है ना चाशनी बहुत ज़्यादा जो है गाढ़ी है, लेकिन ये जो पुआ बहुत टेस्टी बनता है। तो देखिए वो तो पहला पुआ था, लेकिन धीरे धीरे आप बनाते जाइएगा ना तो और भी थोड़ा थोड़ा बैटर डालिएगा तो ये फैल फैल के एकदम जलेबी की तरह हो जाएगा। तो चलिए एक एक करके जो है ना ये इस पुआ को बना लेती हूँ। ये जो पुआ की और भी बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी जो है ना मेरे यूट्यूब चैनल में भी है, तो आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल में विजिट करें, वहाँ प्लेलिस्ट लीनाज़ किचन में बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी मिल जाएगी और जिसमें आप लोगों का भर भर के प्यार मिला है। तो चलिए यहाँ पर एक एक करके मैं पुआ बनाते जाती हूँ। पुआ बनाने में थोड़ा सा लगता है टाइम तो लग जाता है, और साथ साथ मैं गर्मा गर्म कचौड़ी भी निकाल दूँगी। और क्योंकि नया साल है तो आप लोग भी जो है ना मीठे से शुरुआत करें। कोई भी और रेसिपी जो आप लोगों को देखना है और मेरे हाथों की वो रेसिपी अच्छी लगती है तो आप लोग अपना जो है ना कमेंट्स मुझे ज़रूर कर कीजिए। और अगर आपके पास भी कोई अच्छी सी रेसिपी है तो ज़रूर बताएं, मैं उसको भी ट्राई करूँगी। तो चलिए ये भी पुआ हो गया है और धीरे धीरे ये चाशनी में डाल दूँगी। और चाशनी में डाल करके ना बहुत देरी तक नहीं रखना है और तुरंत डाल डाल करके इसको ना निकालते जाना है। और चलिए पुआ की बहुत सारी रेसिपी मैं बनाती हूँ और खोआ वाले भी पुआ बनाती हूँ, बनाना वाला जो केला का जो पुआ बनता है वो भी बनाती हूँ, सूजी के भी पुआ बनाती हूँ। लेकिन ये ख़ास करके जो मेरे यहाँ ये जो है ना ये पुआ हमारे जो है यहाँ बहुत ज़्यादा फेमस है, खासकर मायके में, तो ये पुआ लोग ज़्यादा डिमांड करते हैं। तो चलिए यहाँ पर गर्मा गर्म कचौड़ी भी बना लेती हूँ और लगाती हूँ थाली आप लोगों के साथ। और थाली में और क्या क्या जायका होने वाला है, तो वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर कर दे। और चलिए अब मैं थाली लगाना शुरू करती हूँ।
है ना, और ये बन करके तैयार है। आज दिन में यही बना रही हूँ, शाम को नॉनवेज बनेगा तो इसीलिए, और बेटे को भी लंच में देना है। और फ्रेंड लोग जो है ना मेरे हाथ का पुआ बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और कुछ मतलब क्योंकि नया साल है तो आप लोग भी बनाए। देखिए पुआ तो सब लोग बनाते हैं और ये बहुत इजी तरीके से मैं बताई हूँ एकदम, ना इसमें चाशनी गाढ़ा करने की ज़रूरत है, ना पुआ का घोल जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा करना है। I hope कि आज की रेसिपी पसंद आई होगी। और क्योंकि कमेंट्स आ रहा था कि कुछ मीठा क्यों नहीं बनाते हैं, देखिए बहुत सारे नाश्ते की रेसिपी में मैंने मीठा जो रेसिपी दिखाई है। और चलिए मिलती हूँ कल एक अच्छे से लंच थाली के साथ। तब तक के लिए सबको हैप्पी न्यू ईयर। और इसी तरह से मीठे से जो है ना अपने दिन की शुरुआत करें और आने वाला साल सबके लिए मंगलमय हो, अपने परिवार के साथ सुखी रहे, स्वस्थ रहे। सबको फिर से नया साल की बहुत बहुत बधाई।